इधर मैनपुरी में Dimple Yadav की जीत पर मछली शहर से सपा की विधायक Ragini Sonkar ने खुशी जाहिर की। उन्होंने कहा कि लोग सपा को पसंद करते हैं और उनकी नीतियों को समर्थन मिला है।
samajwadi party में Dimple Yadav ब्रिगेड की विधायिका Ragini Sonkar हमारे साथ हैं, जो टिकट लेने के बाद से चुनाव प्रचार में यहां लगी हुई थी लगातार, और रिजल्ट रिकॉर्ड का आया है, कमाल का आया है, उस पर बहुत खुश नजर आ रही हैं। इनके चेहरे से वो खुशी बेहद झलक रही है। तो जानते हैं कि जब टिकट मिला था तो बेहद उत्साहित थी आप, और जीत के बाद क्या प्रतिक्रिया है?
उस समय भी मैंने आपको कहा था कि देख लीजिए मेरे चेहरे पे झलक रहा है, और अभी भी वो झलक ही रहा है। बहुत ज़्यादा खुश हूँ मैं, और मैं मैनपुरी की जनता को दिल से बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहूँगी, क्योंकि इस जीत की हकदार हमारी मैनपुरी की जनता है, जिन्होंने हमारे श्रद्धेय नेताजी को एक सच्ची श्रद्धांजलि के रूप में ये जीत हमें दी है। मैं हमारी पूरी samajwadi party की जो परिवार है उसे ढेर सारी शुभकामनाएं देती हूँ, और हमारी भाभी को भारी मतों से मैनपुरी की जनता ने सदन में पहुंचाया है, उसके लिए हृदय से धन्यवाद और ढेर सारी शुभकामनाएं सभी को।
जब यहाँ आप घूम रही थी तो आपको लग रहा था कि इतने रिकॉर्ड मतों से जीतेंगी वो?
देखिए, जीतना तो पता था कि बिल्कुल जीत रहे हैं, लेकिन ये जो रिकॉर्ड बना है दो लाख अट्ठासी हज़ार चार सौ इकसठ का, ये मुझे लगता है कि हिस्टोरिकल विक्ट्री है। और जो जिन लोगों ने कोशिश की और जिन लोगों ने जनता को डराया, धमकाया, वोट नहीं देने दिया, उनके मुंह पे भी एक ज़ोरदार तमाचा है ये। और मुझे लगता है कि जनता अब उन्हें चौबीस में एक बहुत अच्छा सबक भी सिखाने वाली है।
महिला शक्ति की बात होती है, ये मैनपुरी से पहली महिला सांसद हैं।
आ, आगे और भी होंगे, और ये बहुत अच्छी जीत है। और मैं धन्यवाद करना चाहूँगी कि मीडिया का भी, कि उन्होंने भी एक बहुत अच्छी तरीके से कवरेज भी किया और मदद भी की, अपनी तरफ से जितना भी सहयोग कर पाए आप लोगों ने किया, तो उसके लिए हृदय से आप सभी लोगों को भी बहुत बहुत धन्यवाद।
मीडिया को तो लोग गाली ही देते हैं, आप धन्यवाद दे रही हैं।
आप देखिए, जहाँ तक मैंने जिस तरीके से चुनाव प्रचार में मैं लगी थी और मैंने देखा काफ़ी हद तक मदद मिली है। हाँ, आगे मुझे लगता है कि बेहतर और भी मदद मिलेगी, तो उसी के लिए मैं शुक्रगुजार हूँ इन एडवांस।
आपके चेहरे से जो खुशी है टपक रही है, झलक नहीं रही, टपक रही है।
आ, जब उस समय भी मैं निकली थी और टिकट अनाउंस हुई थी तो आपने मुझसे पूछा था कि आप तो इतनी खुश हैं जैसे लग रहा है कि भाभी नहीं आप सांसद बन रही हैं, तो आप इतना ही समझ लीजिए कि भाभी सांसद बनी है मतलब मैं बन गई हूँ, तो मुझे बहुत ज़्यादा खुशी हो रही है।
बहुत बहुत धन्यवाद आप।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद, thank you.
Samajwadi party ने पूरा चुनाव मुलायम सिंह यादव के नाम पर लड़ा और एक एक वोट को उनकी श्रद्धांजलि के तौर पर बताया। अब जब मैनपुरी में जीत मिली है तो पूरा समाजवादी कुनबा एक हो गया और जीत के बाद U P bureau chief Viresh Pandey ने Akhilesh Yadav से खास बातचीत की।
अखिलेश जी, कैसा आ, आप महसूस कर रहे हैं और इस जीत को किस रूप में देख रहे हैं?
आ, ये जीत मैनपुरी की जनता ने और मैनपुरी लोकसभा की जनता ने नेताजी को सच्ची श्रद्धांजलि दी है। एक एक वोट जो पड़ा है वो नेताजी को याद करके डाला है लोगों ने। नेताजी ने जो काम किया है या नेताजी ने जो क्षेत्र बनाया था, परिणाम से दिखाई दे रहा है कि कितना लोगों से नेताजी जुड़े रहे।
और इस जीत को आप लगता है कि भाजपा ने बहुत घेरने की कोशिश की लेकिन घेर नहीं पाई,
भारतीय जनता पार्टी के नेताओं की शुरुआती दौर से नकारात्मक राजनीति रही। अगर हम उनके स्टेटमेंट्स देखें, उनके जिस तरीके से व्यवहार था, जो निर्देश दिए जा रहे थे प्रशासन के माध्यम से, वो लगातार नकारात्मक था। मैं समझता हूँ मैनपुरी की लोकसभा की जनता ने नकारात्मक राजनीति को पराजित किया है।
और सपा और प्रसपा का विलय हो गया,
विलय है और आगे आपको जिम्मेदारी भी मिलेगी चाचा को, और आप आगे देखेंगे दोनों मिलके काम करेंगे।
और जो रामपुर में है,
आ, मुझे दुख है इस बात का कि इलेक्शन कमीशन की जानकारी के बाद भी, और उनको समय समय पे हम लोगों ने वीडियोस भी टैग किए, जानकारी भी दी, उसके बावजूद भी कार्रवाई नहीं हुई। रामपुर का चुनाव दोबारा कराना चाहिए, कम से कम जनता को फ्री एंड फेयर इलेक्शन हो और वोट डालने का पूरी आज़ादी मिले।
खतौली में तो गठबंधन ने कमाल कर दिया।
गठबंधन ने पहले भी कमाल किया था, किन्हीं परिस्थितियों में हम नहीं जीत पाए थे, लेकिन मैं समझता हूँ आने वाले समय में ये गठबंधन रहेगा और भी लोगों को जोड़ करके दो हज़ार चौबीस में जो ऊर्जा मिली है मैनपुरी लोकसभा से या खतौली से, उसको आगे बढ़ाएंगे।
आखिरी सवाल, चाचा के आने से मजबूती samajwadi party की कितनी बढ़ी है?
इसमें राजनीति में कोई मेजरमेंट कैसे करेंगे, लेकिन चौबीस में जब ज़्यादा सीटें दिखाई देंगी तो आप अपने आप अनुमान लगा लेंगे इस बात का।
Akhilesh Yadav बहुत ही आशान्वित, और उन्होंने कहा कि जो जीत है वो पूरी तरीके से मुलायम सिंह यादव को समर्पित है, श्रद्धांजलि है जनता के लिए। और जिस तरीके से उन्होंने रामपुर में भी कहा और साथ ही कहा कि ये जो जीत है वो चौबीस में आगाज करेगा और Shivpal Yadav जो साथ आए हैं वो किस रूप में फलदायक होगा ये चौबीस में दिखाई पड़ेगा और साबित होगा कि उनका आना कितना शुभ है और साथ ही उन्हें संगठन में बड़ी जिम्मेदारी दी जाएगी।
सपा विधायक प्रसन्नचित्त कह रही है मेरे चेहरे पर सब कुछ लिखा हुआ है। आगे बढ़ते हैं। मैनपुरी उपचुनाव परिणाम पर पूर्व मंत्री और भोगांव विधायक राम नरेश अग्निहोत्री ने कहा है कि धनबल की राजनीति के चलते samajwadi party जीती। ये सपा की सीट थी जो उनको मिल गई, हमारी तरफ से कोई कमी रह गई है उसका पता लगाएंगे। उन्होंने यह भी कहा कि दो हज़ार चौबीस की तस्वीर पूरी तरह से अलग नजर आएगी।
भारतीय जनता पार्टी को उम्मीद थी कि इस बार मैनपुरी के समाजवादी किले को वो ज़रूर ध्वस्त कर देंगे, लेकिन नतीजे अपेक्षित नज़र नहीं आए। बात करने के लिए हमारे साथ हैं भोगांव विधायक पूर्व मंत्री रामनरेश जी। सर, ये आप लगातार पूरी कशमकश रही, लगातार लड़ाई रही, लेकिन क्या कहाँ चूक हो गई?
अब लड़ाई तो पार्टी के लोगों ने, कार्यकर्ताओं ने जितनी संभव थी प्रयास किया, लड़ी है, लेकिन कहाँ चूक हुई है, कहाँ गलतियाँ रही, ये तो बैठेंगे तो समीक्षा करेंगे तो समझ में आएगा।
ट्रेडिशनल वोटर्स जो बीजेपी का हमेशा रहा, चाहे वो नेताजी का दौर रहा हो या नहीं रहा हो, वो वोट बैंक भी सर इस बार खिसकता नजर आया, जो नतीजे तो बता रहे हैं।
नहीं, कुछ कुछ गड़बड़ियाँ हुई हैं। अब मैं कैमरे के सामने उन्हें कह भी नहीं सकता हूँ जब तक कोई साक्ष्य न हो क्या क्या हुआ है। धन बल और बाहुबल और दारू बल।
बाहुबल और तमाम चीजें
जब सपा और बसपा का गठबंधन था तब कुल पांच सीट जीत पाए थे ये। अब तो एक दो सीट ऐसे ही मिल जाएंगी, जहाँ ज़्यादा खर्चा वर्चा कर लेंगे वहीं।
घुमा फिरा के आप पैसे को ही केंद्रित कर रहे हैं सर।
हाँ, फैक्टर वही है, आप लोग भी जान रहे हैं सब।
देखिए, बातों बातों में बहुत कुछ कह गए रामनरेश अग्निहोत्री जी, और उनका कहना है कि कहीं ना कहीं धनबल का जो प्रयोग रहा है, इस पूरा जो पैसे का फ्लो रहा है, वो आरोप भी लगा रहे हैं, उसकी वजह से कहीं ना कहीं बीजेपी की तमाम कोशिशें रही, तमाम जो उनके इक्के रहे, वो चुनावी बिसात पर पूरी तरह से कारगर साबित नहीं हो सके। और उनका ये भी कहना है कि ये बस ये उनकी सीट थी जो उनको मिल चुकी है, लेकिन दो हज़ार चौबीस की जो तस्वीर होगी वो पूरी तरह से अलहदा रहेगी। मैनपुरी से नितिन उपाध्याय, ABP Ganga.
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।